कराहए था, कलाकारों के लिए मैंने भानमती का कुन्वा जोड़ा था, कही का एट कही का रोरा था, मेरी धरंपत्नी जी कही कही और मैं राजा दसर्त बना था, एक तो राजा दूसरे को तवाल इसलिए बेवजा अकडा और तना था, एक तो राजा और दूसरे कुटवाल इसलिए बेवज़ा अकड़ा और तना था राम लीला सुरू हो उससे पहले मेरी धरम पत्नी जी अपना नाटक मचाने लगी और मेरी दो और पत्नी बनने आई महिला कलाकारों को बेलन मार मार के भगाने लगी क्या बात है बोली की ऐसे संजोरे नहीं दूंगि भले ही ना ठक है उन बैचारियों को बचाने को हम भी अड़ गए उन बैचारियों को बचाने को हम भी ह कर दस बीस बेलन तो हमको बे-वजय पड़ गये एगे तुम तुम मुझे शोने के हिरनु उरन में मत उल्जाओ और दिल्वासेकते इस दसरत बने क्वतवाल से मुझको साथ दिन की छुट्टी दिलवाओ साथ दिन की छुट्टी दिलवाओ रामण बने थे थाने के ही एक दरोगा बताओ उन्होंने क्या क्या भोगा यू तो हवालाती बंदियों को रोल देना मना था मगर एक बंदी बाल का वेटा अंगर बना था और भी बंदी बंदरों के बच्चे बने थे सबको मैंने रोल दे दिया था जितने भी जने थे जब रामण बने दरोगा जी बाल की कैद में उसके घुरसाल में लाए जाते हैं और तब बंदरों के बच्चों द्वारा घोला बनाए जाते हैं, बंदर के बच्चे बने कैदी, घोला बने दरोगा जी को चलाने लगे, और घोला तेज तेज भागे, इसलिए उसके उपर चाबूग पर चाबूग बरसाने लगे, धीरे धीरे मारो दरोगा जीने कहा बात बात में, धीरे धीरे मारो दरोगा जीने कहा बात बात में, कैदी बोले कहे धीरे भाई, अब कहे धीरे भाई, अब कहे धीरे भाई, तुमने क्या कल हम लोगों को धीरे धीरे मारा था वहा हवालात में, इस पार की राम नीला में मेरा सब कुछ बंताधार हो गया क्योंकि संजीवनी बूटी लेने गया हन्वान बना कैदी अब बीच रास्ते से ही फरार हो गया